दुनिया में तरह तरह की जानवर पाई जाते हैं बड़े से लेकर छोटे तक अब आप से कोई पूछे कि दुनिया का सबसे छोटा जानवर कौन सा है तो शायद आपका जवाब चुभा होगा या कोई और जानवर तो आज हम आपको दिखाने वाले हैं टेलपोर्ट से छोट मेंधक एक चीन्टी के जितने चिपकली और कुछ ऐसे जानवर जिन को देख के आप सोचेंगे कि इतना छोटा जीव आखिर इस दुनिया में जीविद भी कैसे है तो चली जादा समय ना गवाएं शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को वैसे तो आप गोडे की बारे में सोचते होंगे तो आपके दिमाग में आते होंगे बड़े शक्तिसन लिख जानवर पर यहां जो हम आपको दिखाने वाले हैं वो गोडा सबसे अलग है बृटेन में पाये जाने वाले इस गोडे का नाम आइन्स्टीन रखा गया है इनकी हा इस्ट अफ्रीका में पाये जाने वाले बुश बेबी बड़े ही प्यारे होते हैं। इसे दिखने वाला ये इस्ट्रियो स्कैन श्रियू का वजन केवल 2 ग्राम का होता है। मगर ये एक दिन अपने वजन से तकरीबन 2 गुना जादा भोजन ग्रहन करते हैं। अक्सर ये नॉर्थ अमेरिका और मलेशिया में पाये जाते हैं। छोटे से जानों इतने कम वजन के साथ अपना गुजारक कैसे करते हैं। ये तो सोचने वाली बात है। एक फेनेक फॉक्स आम फॉक्स से बिलकुल अलग होता है। इनका साइज बेहद स्माल होता है। और अपने सुभावों से भी ये एक फॉक्स से अलग होते हैं। सहारा डिजर्ट में पाये जाने वाले ये जीव बड़े ही एनरजेटिक और चंचल होते हैं। जिसकी वज़े से लोग इन्हें अपने घरों में पैट्स की तरह रखते हैं। पर ध्यान रहे क्योंकि इनको कब गुस्सा चड़ जाए ये पता लगाना मुश्किल है। और इसलिए आपको इनकी तरफ से थोड़ा चिर्चिरापन देखने को मिल सकता है। दोस्तो गिर्गिट तो वैसे बड़े चोटे जीव होते हैं। लेकिन अगर वो गिर्गिट सिर्फ और सिर्फ एक इंच का हो तो ये कोई आम बात तो नहीं। मोडा गासकर के जंगलों में पाये जाने वाले इस गिर्गिट का वज़न सिर्फ 0.2 ग्रैम्स का होता है। और जहां बाकी जनवर पेडों और गासों की बीच रहना पसंद करते हैं, गिर्गिट को पसंद है सूखे पत्ते। अप रही बात इनकी खाने की तो ये जीव अपना गुजारा, अपने से भी छोटे कीडे और अन्य जीवों को खा कर चलाते हैं। दोस्तो हमारे लिस्ट पर दिखाये गए अगले जानवर को आपने शायद ही देखा हो। अगर नहीं देखा तो इसमें आपकी कोई गलती नहीं क्योंकि पेड़ों को बीच इनको देख पाना बहुत ही मुश्किल काम है और इनको देखने के लिए आपकी नजरों का तेज होना बहुत जरूरी है। बिलकुल किसी पेड़ की टहनी जैसे दिखाई देते हैं और अपने इस्तिर सुभाव के साथ अगर ये किसी पेड़ पर बैट जाएं तो इनके और पेड़ के बीच अंतर निकालना कठिन साबित होता है। काफी लोग इने अपने घर पें पेड़ की तरह रखना पसंद करते हैं क्योंकि उनका मानना है कि ये बहुत ही अच्छे पेड़ साबित होते हैं। दिख जाएं तो अपने आपको भागिशाली समझिएगा। लगभग 3000-5000 किल अपने पीट को कवच करने के साथ है जोग खुद को शिकारियों से बचा सकता है। गुंजन ध्वनिकोर रेप्रेजेंट करता है। हमिंग बड इंद्र दनुस के सभी रंगों में आते हैं और उनके कुछ पंक वास्तों में रंग बदलते हैं। दोस्तो होंडूरन वाइट बैट मध्य अमेरिका के मूल निवासी बैट का एक अनूठी पर जाती है। इसमें विशिस्ट पूरी तरह से सफेद फर हैं जो चमगादर की तरह लगभग तेरह सो ग्याद प्रजातियों में से केवल छे में पाये जाता है। ये गीले सदा बाहर जंगलों में रहना पसंद करते हैं। तो दोस्तों ये थे दुनिया के सबसे छोटे जानवर। अगर आपने भी ऐसे जानवर पहली बार देखे हैं तो लाइक कीजिए इस वीडियो को और इसी के साथ इस वीडियो को यहां खत्म करते हैं। और ऐसी ही और मज़ेदार वीडियो को देखने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को और जल्दी मुलाकात होगी एक और नई रोमांचिक वीडियो के साथ वीडियो को अंतक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।